नमस्कार दोस्तों, National Updates की एक और वीडियो में आपका स्वागत है। चलिए देखते हैं आज के महत्वपूर्ण अपडेट्स। जहां ओलंपिक दो हज़ार बीस का आयोजन टोक्यो के अंदर होने वाला था, लेकिन कोरोना वायरस पैंडेमिक के कारण इसको एक साल पोस्टपोन कर दिया गया। दो हज़ार इक्कीस में ये दोबारा शुरू होने वाला है। बात करें तो कुछ ही तीन चार दिनों के अंदर इसकी शुरुआत होने वाली है। बात करें भारत की तो भारत का प्रदर्शन दो हज़ार सोलह की रियो में हुए ओलंपिक में बहुत ही बुरा रहा है। भारत ने केवल यहाँ पर दो मेडल ही जीते थे। बात करें भारत की तो भारत किसी भी गेम के अंदर डोमिनेट नहीं करता है ओलंपिक के अंदर। एक समय ऐसा था कि भारत हॉकी के अंदर लगातार गोल्ड जीत रहा था। कई दशक तक भारत ने हॉकी के अंदर लगातार गोल्ड जीते, लेकिन अब ऐसा समय आ गया है कि किसी भी गेम के अंदर डोमिनेट नहीं करता है। दोस्तों, ओलंपिक इसलिए इतना महत्वपूर्ण है क्योंकि यहाँ पर जो देश खेलते हैं, जो यहाँ पर टॉप देश होते हैं, उनको सुपर पावर माना जाता है। अब यहाँ पर देखा जाए तो टॉप पर अमेरिका काफी लंबे समय से बरकरार है। इसके अलावा आज के समय में चाइना अमेरिका को टक्कर दे रहा है। वहीं दो हज़ार आठ के बीजिंग ओलंपिक में चाइना टॉप पर रहा था। अब यहाँ पर दोस्तों दो हज़ार उन्नीस का एरा देखें तो वहाँ पर सोवियत संघ इनके बीच मुकाबला होता था, लेकिन आज के समय में चाइना और अमेरिका के बीच मुकाबला हो रहा है। इसके अलावा ग्रेट ब्रिटेन, इसने भी काफी अच्छा प्रदर्शन किया है। बात करें भारत की तो भारत का प्रदर्शन काफी बुरा रहा है और इसके कई रीजन हैं। अब यहाँ पर बात करते हैं made in India की। भारत के अंदर मैन्युफैक्चर्ड प्रोडक्ट्स फील्ड इवेंट में टोक्यो ओलंपिक में देखने को मिलेंगे, जहाँ पर दोस्तों भारतीय कंपनीज इक्विपमेंट प्रोवाइड करने जा रही हैं जो कि made in India होंगे। इसमें shot put, discus, hammer throw event, इन सब के इक्विपमेंट शामिल हैं। इनको Anand track and field equipment, Bhala international and Nalco, ये सब कंपनीज प्रोवाइड करेंगी। छह कंपनीज शॉर्टलिस्ट की गई हैं जो इक्विपमेंट प्रोवाइड करेंगी। इसमें सेवन पॉइंट टू सिक्स किलोग्राम के शॉटपुट, टू किलोग्राम के डिस्कस, सेवन पॉइंट टू six kilogram के हैमर, ये सब शामिल है जिनको प्रोवाइड किया जाएगा। वेल, इस बार ओलंपिक से भारत को बहुत ज्यादा उम्मीद है। इस बार भी भारत ने सबसे ज्यादा कॉम्पिटिटर भेजे हैं, तो हमें उम्मीद है कि इस बार भारत का प्रदर्शन पिछले ओलंपिक के मुकाबले काफी बेहतर होगा। नेक्स्ट अपडेट महाराष्ट्र से है, जहां से सीमेंट वेस्टर्न इंडिया के अंदर पुणे के अंदर three million ton per annum की कैपेसिटी वाला सीमेंट प्लांट सेटअप कर रहे हैं। कोरोना वायरस की सेकंड वेव के कारण लेबर शॉर्टेज होने के कारण यहां पर डेवलपमेंट वर्क रुक गया था। यहां पर श्री सीमेंट करीब छह सौ करोड़ की इन्वेस्टमेंट कर रही है और ये प्लांट करीब सिक्सटी फाइव पॉइंट सेवन एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। ये सितंबर के अंदर पूरी तरह से डेवलप हो जाएगा, इसको ऑपरेशनल कर दिया जाएगा। इसके अलावा श्री सीमेंट करीब बारह हजार टन पर डे की कैपेसिटी ऐड कर रही है छत्तीसगढ़ के अंदर जो उसका प्लांट है उसमें। ये प्लांट दो हज़ार बाईस तेईस के फर्स्ट हाफ में ऑपरेशनल हो जाएगा। नेक्स्ट अपडेट टाटा पावर और एच पी सी एल के एक पैक्ट से है, जिसके तहत Tata power Hindustan petroleum corporation limited के पेट्रोल पंप्स पे ग्राहकों की सुविधा के लिए इलेक्ट्रिक चार्जिंग सिस्टम डेवलप करेगी। इससे देश के अंदर कई शहरों मेन हाईवे के रिटेल आउटलेट्स पर ई वी चार्जिंग फैसिलिटीज को डेवलप किया जाएगा। दोस्तों, टाटा ग्रुप के पास देश के सौ शहरों के अंदर पाँच सौ से ज्यादा पब्लिक चार्जिंग स्टेशन अवेलेबल है और ये charging station shopping mall, theatre, highway यहाँ पर लोकेटेड है। बात करें एच पी सी एल की, उसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर साई कुमार सूरी ने बताया है कि एच पी सी एल के पास अठारह हजार से ज्यादा रिटेल आउटलेट्स का बहुत ही बड़ा नेटवर्क है, जहां पर E V charging station setup किया जाएगा। नेक्स्ट अपडेट इंडियन रेलवे से है, जहां रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव इन्होंने भारतीय रेलवे के कई सारे प्रोजेक्ट्स को रिव्यू किया है। चालीस शहरों तक वंदे भारत ट्रेन की कनेक्टिविटी को सुनिश्चित करने की बात की है।
रेल मंत्री के अनुसार दोस्तों Vande Bharat indigenously made semi high speed train है। भारत के अंदर दो वंदे भारत ट्रेन अपनी सर्विस दे रही है, एक दिल्ली टू कटरा, दूसरा दिल्ली टू वाराणसी। दो हज़ार अठारह के अंदर जब से इसकी लॉन्चिंग हुई थी, इसके बाद काफी इसके ट्रायल वगैरह हुए और इसके बाद यहाँ पर कई सारे मॉडिफिकेशन के भी काम किए गए। इसके अलावा Hyderabad engineering firm Medha engineering ने कॉन्ट्रैक्ट रिसीव किया था फ्रॉम इंडियन रेलवे, जिसके तहत उसे Vande Bharat express के लिए रेक्स का डेवलपमेंट करना था। प्रोटोटाइप तैयार किया जा रहा है जिसके ट्रायल और टेस्टिंग का काम होना है। जो ट्रायल होने वाले हैं ये ट्रायल काफी लंबे समय तक चलेंगे। जो Vande Bharat express ट्रेन है इनको एक लाख किलोमीटर तक चलाया जाएगा और ये कॉमर्शियल ट्रायल होंगे और करीब इसमें एक महीने का समय लगेगा। इस ट्रायल के बाद हर महीने एक ट्रेन सेट्स मैन्युफैक्चर किए जाएंगे जिसमें सोलह कोचेस होंगे और हमें डेढ़ सालों के अंदर करीब कई नई Vande Bharat express ट्रेनें चलती हुई दिखेंगी डिफरेंट डिफरेंट रूट्स पर। Next update L and T से है, जहां एल एंड टी को कई सारे डोमेस्टिक और ओवरसीज कॉन्ट्रैक्ट मिले हैं जिनकी वर्थ अराउंड एक हज़ार करोड़ से पच्चीस सौ करोड़ तक की है। इसके तहत एल एंड टी को करीब दो सौ बीस किलो वोल्ट के ट्रांसमिशन लाइन और सिस्टम की स्ट्रेंथनिंग का काम करना है, जो कि लद्दाख रीजन के अंदर इसको डेवलप करना है। इसके अलावा इसको अयोध्या सिटी के अंदर भी कॉन्ट्रैक्ट मिला है, जिसके तहत इसको अर्बन पावर डिस्ट्रीब्यूशन इससे संबंधित डेवलपमेंट करने हैं। इसके अलावा ओवरसीज कॉन्ट्रैक्ट की बात करें तो इसको दुबई के अंदर एक सबस्टेशन और केबल वर्क पर डेवलपमेंट करना है। इसके अलावा इसे एक सौ आठ million metric ton per annum की कैपेसिटी वाला सीमेंट प्लांट सेटअप करना है महाराष्ट्र के डोलबी में। नेक्स्ट अपडेट एरियल कनेक्टिविटी से है, जहां union minister of civil aviation Jyotiraditya Scindia ने मध्य प्रदेश के चीफ मिनिस्टर के साथ और union minister of agriculture and farmer welfare Narendra Singh Tomar के साथ मिलकर आठ नए रूट्स को लॉन्च किया है, जिससे मध्य प्रदेश से महाराष्ट्र और गुजरात तक कनेक्टिविटी बेहतर होगी। इसमें Delhi Jabalpur route, Khajuraho Delhi route, Gwalior Mumbai route, Gwalior Mumbai Gwalior route, Gwalior Pune Gwalior route, Jabalpur Surat Jabalpur route, Ahmedabad Gwalior route, ये सारे शामिल है। ग्वालियर एयरपोर्ट मध्य प्रदेश का पहला एयरपोर्ट बना है जिसको उड़ान रूट के तहत कनेक्ट किया गया है। ग्वालियर एयरपोर्ट बेंगलुरु, हैदराबाद, कोलकाता इन सब से उड़ान रूट के थ्रू कनेक्ट हो गया है। वहीं मुंबई, पुणे, अहमदाबाद इनसे नॉन उड़ान रूट से कनेक्ट हुआ है। उड़ान स्कीम के तहत अब तक करीब तीन सौ उनसठ रूट्स, उनसठ एयरपोर्ट, पाँच हेलीपैड्स और दो वाटर एरोड्रोम्स इनको ऑपरेशनल किया जा चुका है। इसके अलावा और भी बहुत सारे काम हो रहे हैं इसके तहत। नेक्स्ट अपडेट असम से है, जहां एम ओ you sign हुआ है बिटवीन युवराज सिंह फाउंडेशन और असम मेडिकल कॉलेज के बीच। इसके तहत इस हॉस्पिटल के अंदर सौ बेडेड पेडियाट्रिक आई सी यू को सेटअप किया जाएगा, जो कि डिब्रूगढ़ के अंदर लोकेटेड है। बात करें तो एम ओ यू के तहत युवराज सिंह फाउंडेशन सौ बेड के आई सी यू के लिए फंड देगी, जिससे A M C H hospital child care facilities में इंप्रूवमेंट होगी। बात करें तो युवराज सिंह फाउंडेशन ज्यादातर जो चिल्ड्रन कैंसर पीड़ित होते हैं उनके लिए फंड देती है, लेकिन कोविड नाइनटीन के टाइम सौ बेड चाइल्ड आई सी यू देश के कई सारे हॉस्पिटल में सेटअप करने की बात कही थी, तो इसके तहत ये यहाँ पर काम कर रहे हैं। इन हंड्रेड बेड आई सी यू को दो इंस्टॉलमेंट्स में सेटअप किया जाएगा। बीस बेड पे वेंटिलेटर और अस्सी ऑक्सीजन जनरेटर सेटअप किए जाएंगे। दोस्तों युवराज सिंह फाउंडेशन एक एन जी ओ है जो कि युवराज सिंह द्वारा स्टार्ट की गई थी। Next update Indian overseas investment से है, जहां दोस्तों जैसे भारत के अंदर एफ डी आई आती है वैसे भारत की भी कंपनियां बहुत सारे देशों में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करती हैं, वहां की कंपनीज में, और ग्रीनफील्ड इन्वेस्टमेंट भी करती हैं। यहाँ पर दोस्तों भारतीय कंपनियों का विदेशों के अंदर जो प्रत्यक्ष निवेश है वो इस साल बढ़ गया है, करीब वो दो दशमलव आठ अरब डॉलर से ज्यादा हो गया है, जो कि पिछले साल के मुकाबले दोगुना है, जो कि पिछले साल एक दशमलव तीन नौ अरब डॉलर था उसके दो गुने से ज्यादा है। आंकड़ों की बात करें तो यहाँ पर टाटा स्टील ने अपने Singapore based fully owned subsidiary में एक अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है। विप्रो ने अपनी अमेरिका के अंदर फुल्ली ओन्ड सब्सिडरी में अठहत्तर पॉइंट सात पाँच करोड़ डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है। वहीं टाटा पावर ने अपनी फुल्ली ओन्ड सब्सिडरी में तेरह दशमलव बारह करोड़ डॉलर की इन्वेस्टमेंट की है। तो, तो इस प्रकार ये इन्वेस्टमेंट रही है। यहाँ पर दोस्तों जो हमारी कंपनी है इनकी इन्वेस्टमेंट अगर ओवरसीज मार्केट में बढ़ेगी तो इनका मार्केट भी ओवरसीज में बढ़ेगा। जिन भी देशों के साथ भारत के अच्छे संबंध है और वहाँ पर मार्केट इमर्ज हो रहा है वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। और इसी प्रकार दोस्तों टाटा ये सब इन्वेस्टमेंट कर रही हैं। चलिए देखते हैं startup news, जहां Indian online retail startup Lenskart इन्होंने दो सौ बीस मिलियन डॉलर की फंडिंग रेज की है फ्रॉम टेमासेक होल्डिंग और फैल्कन एज कैपिटल, और इस फंडरेजिंग के साथ इनका वैल्यूएशन दो पॉइंट पाँच बिलियन डॉलर पहुंच गया है। इस फंडरेजिंग इस फंडरेजिंग के साथ ये स्टार्टअप अपनी न्यूली मेड मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जो कि राजस्थान के अंदर सेटअप की गई है, यहाँ पर नई टेक्नोलॉजीज को ऐड करेगी और मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी को डेढ़ लाख पर डे कर देगी। इसके अलावा इंडिया का एग्रीटेक स्टार्टअप ओटीपाई जो कि फ्रेश वेजिटेबल्स, फ्रूट्स और अदर ग्रोसरीज प्रोवाइड करता है, अपने ऐप के थ्रू इन्होंने दस पॉइंट दो मिलियन डॉलर की फंडिंग रेज की है जो कि छिहत्तर करोड़ रुपए है। इस फंडिंग के तहत ही अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेंगे। तो वैसे आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद आपका ये वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।